सभी दोस्तों को नमस्कार। दोस्तों, आज एक नए पौधे के साथ फिर हाजिर हुआ हूँ, जिसका नाम कनेर है। इसको अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम से पुकारा जाता है। हमारे भारत में ये बहुत ही ज़्यादा मात्रा में उपलब्ध है। दोस्तों, super green sansar की इस एपिसोड में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, आज एक नई वनस्पति के साथ फिर हाजिर हुआ हूँ, एक बहुत ही अद्भुत जानकारी के साथ। दोस्तों, यह जो वनस्पति का पौधा है, देखने में तो ये तो मामूली है, लेकिन इसके बहुत ही फ़ायदे हैं। इसमें पीले रंग के फूल आते हैं और इसके जो गुण हैं, चलिए आपको हम बताते हैं इसमें क्या-क्या गुण हैं। कनेर का पौधा है, ये किसी भाई और बंधु को अगर चेहरे पे कील मुहासा हो जाता है तो उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, बहुत ही उपयुक्त है। इसमें जो दूध निकलता है दोस्तों, ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। चलिए इसकी दूध हम आपको दिखा दे रहे हैं कि इसका दूध कैसे निकलता है, कैसे क्या होता है। जैसे देखिए दोस्तों, ये देखिए, ये डाल है। जैसे आप इसको तोड़ेंगे तो ये देखिए आपका इसमें जो ये सफ़ेद रंग का दूध निकलता है। अगर आप इसको चेहरे पे लगाते हैं तो ये बहुत ही मुहासों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। कुछ दिन में देखेंगे कि आप मुहासा आपके जो चेहरे से दाग धब्बे हैं निकल के बाहर हो जाएगा, बिल्कुल सा साफ चेहरा हो जाएगा। दोस्तों, ये घाव में बहुत ही उपयोगी पौधा होता है। जैसे कि कोई व्यक्ति को घाव हो जाता है, नहीं भरता है, तो क्या करें, इसके पत्ते को आप ले आए, ले सुखवा लीजिए। सुखवाने के बाद इसको क्या करें, आप इसको थोड़ा सा जला लीजिए और इसकी जो राख है, इसके राख को नारियल के तेल में मिला के लगाइए तो बहुत ही जल्दी इसके घाव भरते हैं। कैसा भी घाव हो गया हो, नहा ना ना भरता हो, तो ये इसका जो घाव होता है तुरंत घाव भर जाता है। बहुत ही उपयोगी वनस्पति है ये। दोस्तों, चर्म रोग में ये बहुत ही फायदेमंद होता है। इसके जो उपयोग है थोड़ा सा हल्का सा कठिन चर्म रोग में, लेकिन वो बहुत ही कारगर उपयोग है। क्या करना है, आप इसके जो पौधे होते हैं, इसके पौधे के आपको जड़ लाना है, थोड़ा सा जड़ लाना है, उंगली के बराबर मोट मोटी जड़ लाना है। और क्या करना है कि उस जड़ को सिरके के साथ पीसना है। जो हमारे घर में सिरके होते हैं, गन्ने के सिरके आते हैं या सेब के सिरके समझ लीजिए आते हैं, उसमें इसको पीसना है। पीसने के बाद आप दांत, खाज, खुजली कहीं पे भी लगाइए, देखिए रामबाण की तरह ये काम करेगा, बहुत ही जल्दी असर करेगा। दोस्तों, इसका एक उपयोग हम और बता दे रहे हैं। जैसे कि किसी भाई बंधु को कहीं पे दर्द होता है, चोट का दर्द है, कहीं गिर जाते हैं, कमर में दर्द हो जाता है, कोहनी में दर्द हो जाता है, घुटने में दर्द हो जाता है तो आप क्या करें, इसके फूल ले आए, पत्ती ले आए और इसको अरंडी का तेल, जिसको हम रेड़ का तेल भी बोलते हैं, सरसों का तेल और नारियल के तेल, इसको सब मात्रा में लेने के बाद इसको काफ़ी देर तक हम उसमें पकाते हैं। जब तक इसके फूल काले ना पड़ जाएँ, पत्ते काले ना पड़ जाएँ और जब तक उबालते हैं, फिर उसके बाद उबालने के बाद हमको क्या करना है, एक शीशी में इसको रख लेना है। शीशी में रखने के बाद हमको उस जगह पे मालिश करना जहाँ पे हमको दर्द होता है। देखिए दोस्तों, कुछ ही दिन में आपका दर्द छू मंतर हो जाएगा। बहुत ही लाभकारी पौधा है ये दोस्तों। तो यह तो ये बहुत ही कई कलर में उपलब्ध है हमारे यहाँ। लाल रंग के भी आते हैं, ये पीले रंग का है, सफ़ेद कलर के भी आता है, पिंक कलर का भी आता है। तो इस कलर कोई मायने नहीं है इसका विशेष। आप इसकी गुणवत्ता पे ध्यान दीजिए। जैसे कि एक उपयोग और हम बता दे रहे हैं इसका। जैसे कहीं आ, आपको असहनीय दर्द हो रहा है तो आपको क्या करना है, इसके पत्ते को लाना है, इसके पत्ते में अरंडी का तेल लगाना है। जी हाँ, अरंडी का तेल लगाना है। लगाने के बाद इसको सेक लेना है और सेकने के बाद आपको क्या करना है कि चोट वाली जगह पे आप इसको बांध लीजिए, रात भर के लिए बांध लीजिए। देखिए कैसे ये चोट के दर्द को खींचता है, बिल्कुल रामबाण की तरह खींचता है। ये मामूली सा दिखने वाला जो पौधा है दोस्तों, ये अत्यंत ही लाभकारी होता है, बहुत ही फायदेमंद और लाभकारी। दोस्तों, कील और मुहासे में एक और उपयोग इसका हम बता दे रहे हैं जो कि बहुत ही लाभकारी सिद्ध हुआ है। जैसे कि आप ये फूल देख रहे हैं, इसकी ये कोमल कोमल फूल देख रहे हैं आप, तो आपको क्या करना है, इसकी फूल को एकत्र कर लेना है और इसकी पंखुड़ियों को पीस लेना है और पीसने के बाद इसमें आपको मुल्तानी मिट्टी मिलाना है, हल्दी मिलाना है और गुलाब जल मिलाना है और आपने कील और मुहासे पे लगाइए। दोस्तों, कील मुहासा तो ठीक होगा और दाग भी नहीं रहेंगे, चेहरा चमक उठेगा। ये अत्यंत ही लाभकारी पौधा है। तो दोस्तों, जानकारी कैसी लगी है? अगर जानकारी अच्छी लगी है तो एक बार वीडियो को लाइक कर देना। अगर नए हैं तो दोस्तों चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलते हैं दोस्तों एक नई जानकारी के साथ फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए आपको मेरा प्यार भरा नमस्कार।